Hello friends, Mahavir Jangid here, और ये है हमारा करंट अफेयर का टॉपिक जिसमें हम चंद्रयान टू के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चंद्रयान टू के बारे में डिस्कस करने से पहले आप एक कंफर्म कर दीजिए कि वो मेरी वॉइस कैसे है, क्लियर है? Good evening Sandesh ji, good evening comments. हाँ जी, गुड इवनिंग। जल्दी जल्दी ऑनलाइन आ जाइए, अपने जो है अपने Telegram ग्रुप पे आप इसमें डाल दीजिए, कमेंट डाल दीजिए कि सर जो है ऑनलाइन आ चुके हैं और <clears throat> क्लियर है, ठीक है संदेश जी है, ठीक, ओके ओके ठीक है, फिर स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, ओके, वॉइस क्लियर है, ठीक है। अभी चंद्रयान के बारे में डिस्कस करेंगे और चंद्रयान के बारे में जो भी आपके पास में जानकारी है वो आपको पहले मुझे बतानी है, आपको क्या जो भी आपको जानकारी है चंद्रयान टू के बारे में, फिर हम आगे कंटिन्यू करेंगे, उसको जोड़ देंगे आपस में, ठीक है। हाँ जी, चंद्रयान टू के बारे में बताइए जो भी आपको जानकारी है। ओके, पता नहीं है, लेक्चर है, ठीक है। संदेश जी, संदेश काले जी, मैं कहूँगा आपसे कि एक बार Telegram पे आप डाल दीजिए, Telegram पे आप डाल दीजिए कि लेक्चर है, हो गया है, स्टार्ट हो गया है, तो सब जने ऑनलाइन आ जाएंगे। Good evening sir, good evening, okay good evening. Telegram, Prateek Kulkarni ji कह रहे हैं कि प्लीज़ रिप्लाई ऑन Telegram, ठीक है, ओके, मैं रिप्लाई करूंगा, आपने कुछ पूछा होगा तो मैं रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है, ओके। चलिए, जब तक स्टूडेंट्स ऑनलाइन आ रहे हैं तब तक हम थोड़ा देखो, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो भी यहाँ पे नए हैं संकल्प से जुड़े हुए जो जो स्टूडेंट्स हैं उनको मैं एक बार बता दूं कि देखिए ये जो है RRB NTPC की क्लासेस हमारी अभी आई प्रथम ऐप पर चल रही है और ये लगभग यहाँ पे ट्वेंटी एट ऑफ सितंबर को स्टार्ट हुई है, ठीक है, ट्वेंटी एट ऑफ सितंबर से स्टार्ट हो गई है और तकरीबन इसमें हमने लगभग ज्योग्राफी एंड पॉलिटी हमने कवर भी कर लिया है, अभी हिस्ट्री है बाकी है और इकोनॉमिक्स बाकी है, फिर इन्वायरमेंट का कुछ बाकी है और कल्चर का कुछ पार्ट बाकी है, ठीक है। करंट अफेयर्स हम साथ साथ में ले रहे हैं और उसके अलावा मैंने कुछ स्टूडेंट्स को कुछ टॉपिक्स दे दिए कि जब भी आप न्यूज़पेपर में इससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन पाते हो तो उसको आप अलग से नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। तो ये यहाँ पे अब जो भी नए स्टूडेंट है जो आई प्रथम के थ्रू हमसे जुड़ना चाहते हैं उनको मैं बता दूं कि नाइन नाइन्टी नाइन जो है ये फीस स्ट्रक्चर रखा गया है एनटीपीसी के लिए, ठीक है। बीच में काफ़ी दिनों से चल रहा था कि इंक्रीज करें इंक्रीज करें, जब भी इंक्रीज करते हैं बच्चे बोलते हैं सर हमें हम सिर्फ हमारे लिए कम कर दीजिए, बा-, बाद में बढ़ा लीजिए। तो फिर उससे क्या होता है कि, अ, सही नहीं रहता, वो कुछ बच्चों के लिए ज़्यादा फीस चार्ज कर रहे हैं, कुछ से कम कर रहे हैं। तो फिर ऐसे करके अभी फिलहाल 999 ही रखा गया है। और हालांकि ये फीस जो है, फीस बढ़ेगी बिल्कुल, अभी जो नेक्स्ट क्लासेस होगी अपनी वहाँ से फीस बढ़ जाएगी। और चलिए ठीक है, अगर आप यहाँ पे जुड़ना चाहते हैं तो history, geography, polity, economics, current affairs, culture, environment, सारे के सारे टॉपिक्स यहाँ पे ओनली 999 रुपीज़ में, अ, सारा आपको जो कवर किया जा रहा है। उसके अलावा जो मैथ्स है उसमें भी एडवांस मैथ्स है, लॉजिकल, लॉजिकल रीजनिंग वगैरह है, ये भी हम साथ में कवर कर रहे हैं। और इसके अलावा अगर देखो यहाँ अगर आप आई प्रथम ऐप डाउनलोड कर लेते हैं तो उसके, उसके अंदर आपको और भी बहुत सारे फ्री कोर्सेज भी अवेलेबल है, वो भी आपको उसका भी फायदा मिल जाएगा। तो मैं आपसे यही, अ, अ, रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार आप जाकर गूगल, अ, जो ऐप पर जाकर के, अ, आप एक बार <clears throat> प्ले स्टोर पर जाकर के ये आई प्रथम ऐप डाउनलोड कीजिए और जो भी हम आपको फ्री सुविधाएं दे रहे हैं उसका भी आप लाभ उठाइए, ठीक है। चलिए कंटिन्यू करते हैं। ये <clears throat> अगर आपको कुछ इंक्वायरी करनी है तो ये फर्दर इंक्वायरी के लिए यहाँ पे नंबर है, नंबर है double seven double two double zero double one four two, ठीक है। फोर टू एंड फोर वन पे भी कर सकते हैं, फोर वन, ठीक है। ये नंबर है, इंक्वायरी नंबर, आप इंक्वायरी कर लीजिए। और एसएससी की बहुत जल्द हमारी क्लासेस स्टार्ट होने वाली है, जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है एसएससी में, एसएससी के लिए, जो कि सेंट्रल लेवल की, अ, यूपीएससी के बाद में सेकंड लेवल पे काफ़ी बड़ी पोस्ट होती है, तो एसएससी के लिए, सीजीएल के लिए, या फिर कोई एनडीए की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए, उन सब के लिए अलग से अभी कोर्स, एक कोर्स लॉन्च होने वाला है। जो पहले बुकिंग करवा देंगे उनके लिए काफ़ी डिस्काउंट रखा गया है। और एक बार कोर्स स्टार्ट होने के बाद में उसमें फिर आपको पूरी फीस देनी पड़ेगी, उसको भी, उसके लिए भी आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। फिलहाल देखिए एनटीपीसी एंड इसके बाद में देखो India Post जो है, इसी की भी साथ, साथ में ही क्लासेस जो है चल रही है। और आप में से जो भी अगर आप India Post में, अ, अगर नौकरी पाना चाहते हैं या फिर एनटीपीसी के थ्रू जॉब प्राप्त करना चाहते हैं तो आप आई प्रथम के थ्रू ये पूरा प्रोसेस है यहाँ पर, ऐसे आप जाकर के इसको डाउनलोड कीजिए और <clears throat> फर्दर इंक्वायरी के लिए हम, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये जो हमारे जो कुछ सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं जो कि <clears throat> एनटीपीसी के स्टूडेंट्स हैं, तो इतने सारे सिलेक्शन दिए हैं और बहुत ही लिमिटेड स्टूडेंट्स में से हमने इतने सारे सिलेक्शन दिए हैं। तो अगली नेक्स्ट हम, अ, देखो हम च-, चाह रहे हैं कि नेक्स्ट फोटो आपकी हो, ठीक है, आप भी सिलेक्शन पाएं, आपको भी अच्छी नौकरी मिले, ठीक है। तो चलिए अभी हम चंद्रयान के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। <clears throat> चंद्रयान टू, देखो यहाँ पे नाम में क्या लिखा है टू, इसका मतलब ही क्या है, इसके पहले एक ऑलरेडी एक उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया होगा, ठीक है। चंद्रयान है यानी क्या है, ये भारतीय नाम है, यानी ये भारत ने यहाँ से छोड़ा होगा, कोई दूसरी कंट्री का होता तो उसका नाम अलग होता, ठीक है। चंद्रयान क्योंकि हम चंद्र, चंद्रमा जो मून जो है, मून को हम चंद्रमा बोलते हैं, तो इसलिए उसी से हमने नाम रख दिया चंद्रयान, यानी चंद्रमा पर पहुंचने वाला यान, ठीक है। अभी चंद्रयान टू है, है ना, चंद्रयान टू है, <clears throat> तो इसकी सीधी ऑब्वियसली बात है, एक चंद्रयान वन हमने यहाँ से एक्सपेरिमेंट किया होगा, ठीक है, सक्सेसफुल हुआ नहीं हुआ उसकी बात अलग है। फिलहाल देखो यहाँ पे ये हमारा सेकंड, ये जो हमारा ये, अ, एक्सपेरिमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो है इसके बारे में जो भी जानकारी है आप शेयर कीजिए प्लीज। ओके, गुड इवनिंग।
ओके, एसएससी का सिलेबस देखिए, एसएससी के सिलेबस के लिए थोड़ा लंबा समय चाहिए होगा, और अभी फिलहाल हम जो एनटीपीसी का जो कर रहे हैं उसमें मैंने एसएससी का बहुत सारा डाल दिया है, ठीक है। जो भी, जो एनटीपीसी के भी स्टूडेंट्स हैं उनको भी मैं बता दूँ कि देखो हमने लेवल तो काफी हाई रखा है, फिर भी कुछ अलग से कुछ जो है ना फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन होगी वो भी हम उसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे <clears throat> कमेंट्स जो है, कमेंट बॉक्स ठीक से दिख नहीं रहा है। Okay sir please reply on Telegram, okay okay ठीक है। Hi hello hi, okay okay good evening good evening. इनको करंट अफेयर्स में लिखना, बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ पे जो संदेश जी कह रहे हैं, आ, जो मैंने एनटीपीसी की जो स्टूडेंट जो है, जो India Post के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी जो मैं क्लासेस ले रहा हूँ, उनकी करंट अफेयर्स की हर बार मैं हर जो लेक्चर के पहले जो पाँच मिनट में दस मिनट जो करंट अफेयर्स लेता हूँ उसी में आपको ऐड करना है ये वाला चंद्रयान, ठीक है। हमारे जो अपने जो हमारा ऐप है उसमें अलग से नहीं लेंगे ना, ये साथ में आपको कर लेना उसको ठीक से। और एसएससी का कवर हो जाएगा, एसएससी ये अभी करंट अफेयर्स है, इसमें एसएससी का भी कवर हो रहा है। इसमें देखो, इसमें एनटीपीसी, India Post, SSC, CGL और जो अपने जो IB वगैरह होती है, इंटेलिजेंस ब्यूरो, जो अपने इंटेलिजेंस एजेंसी जो है, और उसके अलावा आरआरबी जो अपने ये आरआरबी और ये अपने आरबीआई वगैरह, ठीक है, और इनके सब सारे इसमें कवर हो रहे हैं। मतलब ये अपना यूपीएससी प्रीलिम्स तक इसमें कवर हो रहा है, ठीक है। आप अगर कोई यूपीएससी भी दे रहे होंगे तो उसके भी आप प्रीलिम्स के क्वेश्चन देखिए, कहीं यहीं से आसपास से आ रहे हैं, हालाँकि उनका पूछने का तरीका थोड़ा इनडायरेक्ट वे में है, लेकिन यहीं से आ रहे हैं, ठीक है। चलिए अभी चंद्रयान टू के बारे में हम आगे बढ़ते हैं, आपको रिप्लाई करना है। देखिए सबसे पहले ये क्या है, ये जो हम बात कर रहे हैं अभी, जैसे ये आपको दिख रहा है, ये क्या है, चंद्रयान मिशन का, ये जो हमारा ये चंद्रयान टू है हमारा, ठीक है ना। अब चंद्रयान टू यानी इसका मतलब क्या हुआ, चंद्रयान देखो जैसे अगर मैं कहूँ कोई व्यक्ति है, है ना, कोई भी व्यक्ति ले लीजिए, यहाँ, यहाँ से ले रहा हूं मैं, आ, देखो संदेश जी है, सुना, संदेश जी को ले रहा हूं। अगर मैं कहूं आपको संदेश, संदेश मतलब ये जो है, मैं संदेश नाम ले रहा हूं, संदेश जो है, संदेश का मतलब क्या है, जो कोई पर्सन है उनका मतलब क्या है, इसका मतलब यही है कि देखो हमें पूरा जो है संदेश का मतलब ऐसा है कि किसी के उनका जो हाथ का नाम मैं ले रहा हूँ या फिर उनका कुछ जो है उनका जो पैर का या उनका चेस्ट का मैं कह रहा हूँ कि संदेश है, ऐसा नहीं है। पूरा जो कंबाइंड बॉडी है उसी को हम बोल रहे हैं संदेश जी है, है ना। उसी प्रकार से चंद्रयान जो है, चंद्रयान का मतलब आपको गलत तरीके से नहीं जोड़ना, ये चंद्रयान नहीं है, ये चंद्रयान नहीं है, या फिर ये चंद्रयान यहाँ पे ये नहीं है, ये पूरा जो है, पूरा ये जो, जो ये जो अलग अलग जो बॉडीज यहाँ पे इकट्ठी की गई है, इसका सम्मिलित रूप ही चंद्रयान है, ठीक है ना। और ये सेकंड हमारा एक्सपेरिमेंट से चंद्रयान टू बोला गया है। अभी यहाँ पे याद रखने वाली बातें ये है, ये देखिए चंद्रयान टू में हम क्या क्या टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। देखिए सबसे पहले आपको लिखना है, it is a first Indian lunar lander rover mission है, ठीक है ना। इंडिया का पहला लूनार यानी चंद्र मून पर जाने वाला लैंडर रोवर मिशन है। इसके पहले हमने भेजा है, लेकिन वो लैंडर रोवर उसमें नहीं भेजा था साथ में, ठीक है। लैंडर रोवर हमने पहली बार ही भेजा है। अभी लैंडर और रोवर क्या होता है वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। फिलहाल आपको ध्यान रखना, ये चंद्रयान के बारे में पूछते हैं तो ये फर्स्ट हमारा इंडिया का इंडियन जो है लूनार लैंडर रोवर मिशन है, और सेकंड जो है ये लूनार एक्सप्लोरेशन मिशन है, ठीक है। तो हम चंद्रयान टू को हर बार हम टू से जोड़ लेते हैं, सेकंड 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 नहीं, ये हमारा फर्स्ट जो है लैंडर रोवर मिशन है, पहली चीज तो। अब इसमें कवर क्या क्या करेंगे, देखिए इसमें हम यहाँ पे पहले तो ये लॉन्च जो है, लॉन्च कब हुआ है ना, किसने लॉन्च किया, कहाँ से लॉन्च किया, ये हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद में उसके डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं कि जो, जो चंद्रयान मिशन यहाँ पे जो गया है चंद्रमा पे, तो अपने साथ में क्या क्या लेकर गया, ठीक है। फिर उसके बाद में लॉन्च पैड के बारे में काफी बार मैच द पैर्स करके क्वेश्चन पूछते हैं, बहुत बार आते भी हैं, तो वहां से भी इसको हम बीच में जोड़ करके इससे भी हम डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद में व्हीकल्स जो है कौन सा यूज किया गया है, और उसके बाद में डेस्टिनेशन यानी कहां पर गया, और उसके बाद फैक्ट्स जो है वो भी हम डिस्कस कर लेंगे इसके बारे में, ठीक है। तो आपको जो है रिप्लाई देते रहना है। सबसे पहले चंद्रयान वन का साइड में आपको ब्रैकेट बना के लिख लेना, चंद्रयान वन जो है इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी है, क्योंकि चंद्रयान टू आ गया अभी ना, चंद्रयान टू लॉन्च हो चुका है, हो गया है, काफी एक साल से ऊपर हो गया, इसलिए चंद्रयान वन के बारे में पूछने के चांसेस कम है, लेकिन इसके बारे में पूछेंगे तो हम थोड़ी सी जानकारी ले रहे हैं चंद्रयान वन के बारे में। चंद्रयान वन जो है इसको देखो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर 2008 में यहां से छोड़ा गया था इंडिया से, और ये लॉन्च किसने किया, इसरो ने किया है, और कहां से लॉन्च किया है, सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया है। अभी हम पूरा मैप वाइज उसको डिस्कस करेंगे, फिलहाल आपको सिर्फ इतना थोड़ा सा लिख लेना है। और व्हीकल्स कौन सी यूज किया है, PSLV, polar satellite launch vehicle, XLC eleven, इसके नाम होते हैं अलग अलग, बहुत सारे व्हीकल होते हैं ना, उसके नाम होते हैं ऐसे, ठीक है। तो <clears throat> स्क्रीनशॉट, ओके स्क्रीनशॉट लेना, ओके ओके ठीक है ठीक है, यहां ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट से अच्छा होगा कि आप लिख ले वहां पे, है ना, मैं यार आराम आराम से पढ़ा रहा हूँ, सिर्फ ये हल्के हल्की चार लाइन्स है, है ना, आप उसको वहां पे लिख लीजिए। इसको ध्यान रखना चंद्रयान टू से जोड़ना नहीं है, इसके पहले की स्थिति है चंद्रयान वन वाली, इसमें सिर्फ इतनी ही इंफॉर्मेशन काम की है, बाकी कुछ भी आपको याद रखना नहीं है चंद्रयान वन के बारे में। Okay okay, thank you very much. Akash ji कह रहे हैं sir I am your NTPC जो, जो है बैच स्टूडेंट हूँ, I am impressed with your teaching skills, thank you very much, thank you very much Akash ji, okay thank you. Okay जो देखो जो हमारे ओल्ड स्टूडेंट्स हैं, जो हमसे अभी आए प्रथम पे जुड़े हुए हैं, उन स्टूडेंट से आप जो है जो भी नए हैं इस प्लेटफॉर्म पे नए हैं, जो संकल्प यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो हमसे जुड़े हैं, आप एक बार उनसे आप डिस्कस कीजिए कि हमारी टीचिंग क्वालिटी कैसी है। One of the best teaching quality आपको महाराष्ट्र में अगर कोई देने वाला होगा तो वो सिर्फ और सिर्फ Sankalp Education जो है, जो कि हमारा आई प्रथम ऐप है, इसके थ्रू आपको मिलेगी, ठीक है। और सिलेक्शन का यहाँ पे लगभग 99% गारंटी हम लेते हैं। आप जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ जो है उसी की ओरिएंटेड आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और मतलब ऐसा नहीं कि कुछ ज्यादा कुछ आपको बर्डन दे दिया, बर्डन नहीं, एकदम सेलेक्टेड पोर्शन मिलेगा, लेकिन उसके बाहर क्वेश्चन जाएगा नहीं, ठीक है। इतना तक हम आपको गारंटी दे रहे हैं, इतना कोई भी गारंटी नहीं देगा। इवन आप दिल्ली में भी अगर कोचिंग करते हो तो वहां पर भी आपको इतनी गारंटी देने वाला कोई नहीं है, ठीक है। यहाँ पे हम आपको गारंटी दे रहे हैं कि जो भी आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपका जो हमारा साथ आपको एंड तक आपको साथ मिलेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अभी हम आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पे चंद्रयान टू जो है इसके बारे में आपको जो है अब आपको रिप्लाई करना, देखते हैं अभी कौन से आंसर देता है। चंद्रयान टू के बारे में सबसे पहले देखना लॉन्च जो है उसकी डेट क्या थी, अगर याद नहीं होगी डेट तो आप ईयर जो है मेंशन कर दीजिए। हाँ जी, रोशन जी कह रहे हैं hello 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 Roshan ji। आप जो है इसमें आपको देखो कुछ यहाँ पे जब जहां पर भी आपको दिखता है ये ऐसा ये पर्सन आ रहा है, सोच रहा है कुछ ना, ये कुछ क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, इसका मतलब क्या है, मैं अगर पूछूं या ना पूछूं आपको इसमें देखना कि यहाँ पे किस चीज का आंसर दिया जा सकता है, ये आपको आंसर देना है। 2016, ओके, स्नगल बग सर्व सौरभ जो है ये कह रहे हैं कि 2016, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। संदेश जी जो है काले जी, संदेश काले जी कह रहे हैं आकाश सर पे भरोसा है, बिल्कुल आकाश सर का भरोसा जो आपको है कभी भी आपका भरोसा नहीं तोड़ा जाएगा। आपका मैं कह रहा हूं कि पहली बार पिछले टाइम पे मैंने कहा था, इस बार फिर से कह रहा हूं, आप जो भी आप फीस दे रहे हैं आपके एक एक रुपये का हिसाब मिलेगा आपको, है ना। यहाँ पे ऐसा नहीं कि हम जो है फीस लेके बाद में कुछ भी अपना हिसाब से पढ़ा, ऐसा नहीं। बाकी कोचिंग में वो पढ़ाते हैं जो उनको आता है, उनको एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है। मैंने बहुत सारे कोचिंग देखे हैं, वो अपने जो उनको आता है वही पढ़ाते हैं, लेकिन हम क्या, हम वो पढ़ा रहे हैं जो एग्जाम में आता है, ठीक है। तो वो हमारी स्ट्रेटेजी है। 21 जुलाई 2019, ठीक है, ठीक है, 22 जुलाई, ठीक है, ठीक है। लॉन्च कहां से किया गया ये आपको बताना है। फर्स्ट वाला डेट हम अभी हम देख लेंगे, कंफर्म कर लेंगे, जो बहुत जने सही भी है, यहाँ ट्वेंटी सेकंड जुलाई वाला सही है। 2019 याद रखना है, ठीक है, आपको ध्यान रखना है 2019 जो मेन याद रखना है। रोशन जी कह रहे हैं बैंगलोर, ये कहां से लॉन्च किया गया था? चंद्रयान टू जो है इंडिया में कहां से लॉन्च किया गया? हाँ जी, ये देखो यूट्यूब का ये लाइव लेक्चर जो है रिकॉर्ड तो होगा, लेकिन हो सकता है कि ये दो तीन दिन तक रहे, उसके बाद में ना रहे, है ना, पॉसिबिलिटीज है। और हो सकता है अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे तो हम लंबा रख देंगे इसको, दो तीन महीने, महीने तक, महीने भर रख देंगे, लेकिन बाद में इसको फिर कुछ और एडिट होगा तो फिर एडिट करने के लिए यहाँ इसको हटाना पड़ेगा। तो जहां तक हो सके कोशिश कीजिए कि जब भी ये वीडियोस डाले जाते हैं आप दो तीन दिन के अंदर ही इसको जो है प्रॉपर तरीके से नोट्स बना ले। क्वेश्चन इसके बाहर जाएगा नहीं, किसी भी एग्जाम, गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी दे रहे हो, क्वेश्चन इसके बाहर नहीं जाएगा, ये मेरी गारंटी है आपको, ठीक है। चलिए यहाँ पे श्री हरिकोटा, श्री हरिकोटा कह रहे हैं, ठीक है, कोटा, कोटा नहीं है, कोटा नहीं है, कोटा अलग हो गया, राजस्थान में है, जो, जो कि इंजीनियरिंग का हब है। ये श्री हरिकोटा कह रहे हैं वो सही है कहीं ना कहीं। सतीश धवन जो है बिल्कुल ठीक है, ठीक है। देखो कुछ कह रहे हैं श्री हरिकोटा, कुछ कह रहे हैं सतीश धवन स्पेस सेंटर, दोनों एक ही है, ध्यान रखें। अभी हम आगे उस पर भी आएंगे। ओके, ठीक है, थर्ड क्वेश्चन आपको देना है, launched by, okay launched by हो गया, ओके ये बाय था, फ्रॉम, तो ये जो कह रहे हैं श्री हरिकोटा वो लॉन्च्ड फ्रॉम का आंसर, आंसर दिया उन्होंने। लॉन्च्ड बाय किसने लॉन्च किया है, कौन सी ऐसी संस्था है हमारे इंडिया में जो ये सैटेलाइट जो है ये लॉन्च करती है, सैटेलाइट्स जो भी ये जो स्पेस मिशन जो है ये लॉन्च करती है। रोशन जी कह रहे हैं ISRO, okay ISRO, ISRO, okay ISRO सबका आंसर है। देखो एक इसरो है, एक डीआरडीओ, आप उसको अंतर ध्यान रखना, इसरो और एक डीआरडीओ है, दोनों ध्यान रखना। इसरो का मतलब क्या, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, और ये defence research and development organisation, ठीक है। तो जो इसरो कह रहे हैं वो इसरो वाला आंसर उनका सही है। और यहाँ पे जल्दी जल्दी देखो, यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना तो ले सकते हैं, अदरवाइज आपको आराम आराम से लिखना है। चंद्रयान टू में हमने बताया कि सबसे पहले हम क-, क-, डिस्कस करेंगे लॉन्च के बारे में। तो लॉन्च के बारे में चंद्रयान टू की बात हो रही है, लॉन्च की डेट वगैरह सारी अभी सामने आ जाएगी। यहाँ पे देखिए लॉन्च कब हुआ है, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई 2019, जो कि बहुत जनों ने आंसर दिया भी है। और उसके बाद में लॉन्च्ड बाय, यानी किसने लॉन्च किया, तो इसरो ने लॉन्च किया है, ठीक है, इस-, ISRO Indian space research organisation. और उसके बाद में launched from Satish Dhawan space centre है, एस डी एस सी। तो अभी उस पर आ जाएंगे हम, उस पर आ जाएंगे कहां पर है। सबसे पहले आपको देखना है कि इसरो का नाम आया है, यानी इसरो ये जो है ये इसके बारे में आपको जानकारी चाहिए। आंसर बताइए, इसरो का हेडक्वार्टर कहां पर है आपको बताना है, और उनके फर्स्ट जो है इसरो के फर्स्ट चेयरमैन कौन रहे ये आपको बताना है। फर्स्ट चेयरमैन, अभी लास्ट चेयरमैन जो भी है, आपको जो भी जानकारी इसरो के बारे में बतानी है। देखते हैं कितने नॉलेज आपको, नॉलेज जो भी नॉलेज होगा, आंसर या तो सही होगा या गलत होगा, और क्या है, ठीक है, आंसर देना आपको। बेंगलोर, बेंगलोर ठीक है, ओके, के सिवान ठीक है, पल्लवी जी कह रही के सिवान कह रही ठीक है, ओके, बेंगलुरु हेडक्वार्टर ठीक है, दिल्ली, आ, दिल्ली ठीक है, कोई नहीं, अब अभी हम देख लेंगे क्या है। ओके, इस्टेब्लिश्ड इन 1969, ओके ठीक है। देखो इसरो जो ये कह रहे हैं 1969 इनका भी सही है, लेकिन इसके पहले इनकॉस्पार हुआ करता था जो कि 1973 में बना था, है ना, उसका ही बदला हुआ रूप इसरो है, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं मुद्दे पे आते हैं। यहां पर देखिए यह है इसरो के बारे में लिखा है। अभी क्योंकि यहाँ पे इसरो का नाम आ गया जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, इसरो ध्यान रखना, सबसे पहले तो आपको फुल फॉर्म ध्यान रखना है। जो India Post वाले जो बच्चे हैं उनको मैं यहाँ पे कह रहा हूँ इसको रट लेना है, जो नाम जो है बहुत बार आता है, Indian space research organisation, full form चार ऑप्शन दिए होंगे, एक कहीं इसमें इंडियन स्पेस रिसर्च का यहाँ कुछ अलग दे देंगे या ऑर्गेनाइजेशन का कुछ और कुछ अलग दे देंगे, यहाँ पे हल्का सा चेंज करके आपसे पूछ लेते हैं, तो आपको नाम याद होना चाहिए, ठीक है, फुल फॉर्म याद होना चाहिए। तो इसरो का फुल फॉर्म जो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। लेकिन जैसे मैंने बताया कि ये देखो यहाँ पे जो है इसके पहले इनकॉस्पार हुआ करता था, इन कॉस पार ये बना था 1963 में, इसको बाद में इसका नाम बदल के इसरो किया गया, उसमें कुछ चेंजेस भी किए गए हैं, तो इसरो आ गया, ठीक है। तो इसरो अभी फिलहाल कौन, इसरो है। इसरो हमारे भारत में ध्यान रखना है स्पेस से रिलेटेड सबसे हाईएस्ट जो है बॉडी है, सबसे हाईएस्ट जो स्पेस रिलेटेड रिलेटेड बॉडी है, है ना। जैसे अगर मैं कहूं बैंकिंग में सबसे हाईएस्ट बॉडी कौन सी है, रेगुलेटरी बॉडी जो है, तो होगा आरबीआई होगा, reserve reserve bank of India. वैसे ही स्पेस के बारे में कुछ भी जानकारी, कुछ भी काम करना है तो सबसे हमारी यहाँ इंडिया में एपेक्स सबसे हाईएस्ट बॉडी कौन सी है, वो है इसरो है, ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसका यहाँ पे ध्यान रखना आपको, थोड़ी कुछ बातें हैं, ये आपको डेट भी याद रख लीजिए, पंद्रह अगस्त है तो पंद्रह अगस्त आप जोड़ सकते हैं आसानी से, पंद्रह अगस्त हमारे हॉलीडे भी होता है, नेशनल हॉलीडे। तो पंद्रह अगस्त 1969, उन्नीस सौ उनसत्तर में इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ, यानी नाम चेंज परिवर्तन हुआ है। बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है, बेंगलोर, बेंगलोर था पहले, अभी बेंगलुरु हो गया है ना। जैसे पहले बॉम्बे हुआ करता था, अभी मुंबई हो गया, वैसे ही जो है बेंगलोर को बेंगलुरु कर दिया गया, नाम वही है, मतलब वो नाम चेंज है, बाकी जगह वो सेम है। विक्रम साराभाई जो है, जो कि गुजरात के थे, अहमदाबाद में जन्मे थे, विक्रम साराभाई जो है इसके पहले चेयरमैन रह चुके हैं, किसके, इसरो के, ठीक है। इनको father of Indian space programme भी बोलते हैं। अभी देखेंगे कैसे क्या है। अभी फिलहाल, फिलहाल जो हमारे इसरो के चेयरमैन हैं ये है, ये देखो यहाँ पे नाम थोड़ा लंबा, आपको के सिवान लिख लेना है, शॉर्ट में के सिवान, ये के सिवान ही पूछते हैं, ठीक है। पूरा नाम लिखना दिया लिख सकते हैं कैलासा वदीवु सिवान, कैलासा वदीवु सिवान, क्योंकि साउथ के इसलिए नाम थोड़े लंबे होते हैं। और अभी इन्होंने अपने फादर का या फिर अपने आ, कुछ एक दो जनरेशन का उन्होंने नाम जोड़ा नहीं है, नहीं तो नाम में ही पूरे दो तीन लाइन उसमें नाम में ही चले जाते हैं, ठीक है। तो आपको और शॉर्ट करना, के सिवान जो है ध्यान रखना है, ठीक है। Okay okay, like NASA in USA, बिल्कुल बिल्कुल है। नासा जिस प्रकार से यूएसए में उसी प्रकार से हमारे इंडिया में इसरो है, ठीक है। डीआरडीओ डिफेंस के से रिलेटेड जितने भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट करती है वो डीआरडीओ करती है, इसरो का उससे लेना देना नहीं है कुछ, ठीक है ना। ये काफी कंफ्यूजिंग होता है, लेकिन ध्यान रखें डिफेंस यानी जो भी हथियार बनाने हैं, कुछ कुछ मिसाइल्स जो बनानी है, कुछ टैंकर बनाने हैं, रडार बनानी है, उसका काम है डीआरडीओ का। उस पर भी हम अगले लेक्चर में कभी डिस्कस कर लेंगे। फिलहाल इसरो पे हम यहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड हैं, ठीक है। तो इसरो के बारे में जानकारी, इसरो का ये लोगो है, ऐसा आप देख लीजिए, ये लोगो है इसरो का। और <clears throat> अब इसरो के बारे में क्लियर हो गया, इनकोस्पार का बदला हुआ रूप है इसरो और इनके बारे में ये जानकारी, ठीक है। अब आ गए सतीश धवन स्पेस सेंटर। तो अब ये स्पेस सेंटर जो है या फिर हम कहें लॉन्च स्टेशन जो होते हैं, ये क्या होते हैं? तो यहां पर देखिए एक इमेज है, ये क्या है, ये चंद्रयान टू की जो है इमेज है। ये जहां से लॉन्च होता है, ना, लॉन्च स्टेशन बोलते हैं इसको, जहां से लॉन्च होता है उसको बोलते हैं लॉन्च स्टेशन या फिर स्पेस सेंटर बोलते हैं। तो हमारे इंडिया में टोटल लॉन्च स्टेशन कितने हैं? तीन हैं, ठीक है, तीन है। पहले कुछ कुछ बुकों में चार लिखा आता था, लेकिन यहाँ पे मैं बताऊंगा दो, दोनों एक ही है, एक बताऊंगा अभी यहाँ पे। तो टोटल हमारे यहाँ पे इंडिया में कितने, तीन जो है, जो रॉकेट लॉन्च स्टेशन है। तो यहाँ पे नंबर वन आपको ध्यान रखना काफी इंपॉर्टेंट है। नंबर वन कौन सा है? Thumba equatorial rocket launch station, जो कि केरला में है, केरला में यहाँ पे तिरुवनंतपुरम में है।
इसको विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर भी कहते हैं, ठीक है। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो है इसी के इसी के कैंपस में बना है। थुम्बा, यहां पे लिख रहा हूं नाम पूरा, देखो थुम्बा, थुम्बा इक्विटोरियल आरएलएस यानी रॉकेट लॉन्च स्टेशन, ये इनका पूरा नाम है। तो जब भी पूछते हैं थुम्बा या फिर ये अपना टी ई आर एल एस या फिर Thumba equatorial rocket launch rocket launch station कहां पर है, आपको नाम दे देंगे केरला, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, ऐसे। तो आपको ध्यान रखना केरला में है वो, ठीक, केरला में है। और दूसरा चीज यहाँ पे ये देखो, ये ये जो है यहाँ पे विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर, ये दोनों एक ही कैंपस में बने हुए हैं। पहले इसको अलग अलग पकड़ते थे सब जने, अलग अलग बुक में मेंशन किया, लेकिन बाद में अभी बोलते सब ये एक ही है कैंपस, ठीक है। तो दूसरा ये है सतीश धवन स्पेस सेंटर। ये सतीश धवन स्पेस सेंटर कहां पे आपको मेंशन करना है, कौन से स्टेट में है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या फिर यहाँ पे ओडिशा, कहां पर है? Okay, place where gravity is less, उस पर भी आएंगे, अभी आएंगे, ठीक है। अभी जो ग्रेविटी के बारे में बात आ गई तो ग्रेविटी के बारे में भी डिस्कस कर लेंगे लगे हाथ। आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश जो कह रहे हैं वो सही है। तो ये कहां पर सतीश धवन स्पेस सेंटर जो है ये आंध्र प्रदेश में है, और इसको इसका दूसरा नाम है शार, एस एच ए आर, है ना। ये अपना श्री हरिकोटा, श्री हरिकोटा और आगे स्पेस स्टेशन, इसको नाम पूरा नाम है रॉकेट लॉन्च स्टेशन है ये। तो शार जो है श्री हरिकोटा, सिर्फ ये जो श्री हरिकोटा एक टापू का नाम है, वहां पर ये पूरा लॉन्च स्टेशन बना हुआ है, ठीक है। इसीलिए इसको या तो श्री हरिकोटा बोलते हैं या फिर सतीश धवन स्पेस सेंटर, दोनों एक ही है, ध्यान रखें, दोनों अलग अलग नहीं, दोनों। ये कहां पर है, ये कहां पर है, आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। अगर मैं जैसे मैंने मान के चलिए, जैसे मैं कहूं औरंगाबाद कहां पर है, आप बोलोगे महाराष्ट्र में है। और मैं अगर मैं बात करूं कि औरंगाबाद में जब मैं कहूं सिद्धार्थ गार्डन कहां पर है, है ना, तो औरंगाबाद में एक हिस्सा है सिद्धार्थ गार्डन। उसी प्रकार से शार जो है ये एक बड़ा एक वहां का आइलैंड है, और उसी में करीब करीब ये तो पूरा कैप्चर कर रखा है ना सतीश धवन स्पेस सेंटर वालों ने, ठीक है। तो ये ऐसा आप समझ रहे हैं लॉजिक एक ही जगह पे है, लेकिन ये खाली एरिया वाइज उनको डिफाइन किया गया है, ठीक है। आंध्र प्रदेश, बिल्कुल आंध्र प्रदेश जो कह रहे हैं सही कह रहे हैं। तीसरा जो है, तीसरा ओडिशा में है बालासोर, आपको लिख लेना पूरा पूरा, Balasore equatorial rocket rocket launch station, third वाला, तीन तीन है यहाँ पे ओडिशा। तो आपको जैसे भी अगर किसी भी घुमा फिरा के पूछते हैं या फिर मैच द पैच करके पूछते हैं, इसका देखो इसका थुम्बा का कहीं आंध्र प्रदेश दे दिया या फिर नीचे केरला, तो आपको पैर्स मिलाने हैं वहां पे, ठीक है। एकदम इजी वे में है, इन तीन के बाहर जाएगा नहीं क्वेश्चन, ठीक है। अगर स्पेस लॉन्च स्टेशन के बारे में पूछेंगे तो तीन ही है उनके बारे में, इसके आगे जाएंगे नहीं वो, ठीक है। चलिए यहां तक क्लियर है, यहां तक क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं फिर।
अंतरिक्ष, वेयर इज अंतरिक्ष? देखो अंतरिक्ष अलग होता है, एक, एक होता है अंतरिक्ष को हम क्या कहेंगे, देखो, अंतरिक्ष जो हिंदी के मतलब है अंतरिक्ष, उसको बोलते हैं स्पेस बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। और एक होता है ब्रह्मांड यानी कॉस्मोस, तो दोनों में डिफरेंस है। ब्रह्मांड की अगर बात करें तो ब्रह्मांड में जितने भी सेलेस्टियल बॉडीज होते हैं, जितने भी आपको दिखते हैं तारे हैं, प्लैनेट्स है, जितने भी है, ये सब मिलके ये ब्रह्मांड बनाते हैं। ब्रह्मांड में क्या होता है, ब्रह्मांड में पृथ्वी भी होती है, जो हम रह रहे हैं, जिस पृथ्वी धरती में हम रह रहे हैं वो भी ब्रह्मांड में इंक्लूड है। लेकिन जब आप बात करोगे अंतरिक्ष की, स्पेस की बात करोगे, स्पेस में से ये माइनस हो जाएगी, पृथ्वी को छोड़ करके, यानी जो पृथ्वी है हम पृथ्वी को उसमें से निकाल देंगे ब्रह्मांड में से, तो जो पीछे बचेगा उसको बोलेंगे स्पेस यानी अंतरिक्ष, ठीक है। तो अंतरिक्ष, अभी हम यहाँ पर जैसे धरती पे हैं तो हम ब्रह्मांड को देख पाते हैं क्या? नहीं देख पाते। हम किसको देख रहे हैं? हम स्पेस को देख रहे होते हैं, क्योंकि पृथ्वी पर तो हम हैं ऑलरेडी, है ना। तो यानी पृथ्वी पर से बाकी जितने भी हम रात में जैसे तारे वगैरह देखते हैं, हम आप कभी ऐसे नहीं बोलोगे हम ब्रह्मांड को देख रहे हैं। वो ज्यादा जो संस्कृत वर्ड यूज करते हैं वो बोलते थे कभी कभी ब्रह्मांड, और लोगों को पता नहीं ब्रह्मांड क्या है, है ना, और ये अंतरिक्ष क्या है, उनमें डिफरेंस नहीं पता। गैलेक्सी यानी आकाश गंगा क्या है, है ना, ये इनको डिफरेंस ही नहीं पता बहुत जनों को, इतने बड़े हो गए फिर भी डिफरेंस नहीं पता, ठीक है। तो वो सारा हमने ज्योग्राफी के लेक्चर में डिस्कस किया उसके बारे में, जो भी हमारे स्टूडेंट्स हैं उनको सबको क्लियर है, ये चीज क्लियर, क्रिस्टल क्लियर है। मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स उसमें दिए थे, ठीक है। यानी पृथ्वी से हम जो देखते हैं, हम अंतरिक्ष देखते हैं, हम कभी भी ब्रह्मांड को नहीं देख सकते, ठीक है। चलिए अभी जो है फिलहाल यहां तक क्लियर है, हम आगे बढ़ रहे हैं। <clears throat> ये देखिए, ये जो है विक्रम साराभाई जो है, ये हमारा इनकी फोटो है, हमारे इंडिया के पहले, इनको बोलते हैं father of Indian space programme, यानी कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के पितामह इनको कहते हैं। उसके बाद में देखो अभी फिलहाल जो अभी अभी इसरो के जो फिलहाल जो चेयरमैन है उनका नाम है के सिवान, ठीक है। के सिवान नाम पूरा मैंने बताया, आपको याद रखना रख, रख सकते हैं, अदरवाइज के सिवान शॉर्ट में याद रख लीजिए। कितने ये चेयरमैन है? ये दसवें चेयरमैन है, ठीक है, ये टेंथ है। और ये कितने थे? ये फर्स्ट थे, ये ना, ये फर्स्ट थे, ये फर्स्ट थे, ठीक है, ये टेंथ है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। Okay okay, the स्पेडी किंग, ठीक है। थर्ड स्पेस सेंटर कहाँ है? थर्ड स्पेस सेंटर ये देखो यहाँ पे क्या है, बर्ल, ये ठीक है, ये बालासोर के वेयर it is, Balasore का मैंने बताया, देखो बालासोर का जो है ये कहां पर है? ओडिशा में है, ओडिशा में है ये वाला, ये ओडिशा देखो यहाँ पे है मैप, ओडिशा, ओडिशा में बालासोर वाला है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अभी आंसर दीजिए। कंपोनेंट्स, चंद्रयान टू जो है काफी दिनों से न्यूज में बना हुआ था, इसमें कंपोनेंट्स क्या-क्या साथ में गए हैं, क्या-क्या कंपोनेंट्स भेजे गए हैं, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है।
Antariksh is a commercial side of ISRO कह सकते हैं, कह सकते हैं बिल्कुल। कैमरा, ठीक, कैमरा लिख गए, बढ़िया है, अच्छा, okay, Pragyan rover and Vikram lander, ठीक है, और क्या रोवर है, ठीक है, आ, ओके ओके, लैंड रोवर, ये कौन है? नितिन जी कह रहे हैं लैंड रोवर, देखिए उनको पता चेहरा दिखेगा नहीं, है ना, अपना जो भी बढ़िया मस्त मजे लो, ठीक है, कोई नहीं। ओके, लैंडर रोवर होगा उनका, लैंडर रोवर होगा उनका कहना होगा, उनको शॉर्ट उन्होंने टाइप कर दिया होगा, ठीक है, मैं मान के चल रहा हूँ लैंडर रोवर लिखा है उन्होंने, ठीक है, सोलार जो, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए कंपोनेंट्स टोटल तीन कंपोनेंट कंपोनेंट्स लेके गए थे, उनके बारे में थोड़ा ध्यान रखना है। अभी जो है यूपी के जो एग्जाम हो रहे हैं या फिर दिल्ली के जो मेट्रो के एग्जाम हुए हैं, काफी बार इसमें क्वेश्चन आ चुके हैं कि ये क्या क्या लेके गए, लैंडर यानी क्या, उसके नाम पूछ लेते हैं बहुत बार, तो आपको ध्यान रखना है। कंपोनेंट्स यानी क्या क्या उपकरण लेकर गए, उपकरण मोटा मोटी तीन उपकरण गए थे, ठीक है, एक तो होगा ऑर्बिटर और एक होगा लैंडर, एक तीसरा होगा रोवर, है ना, first orbiter, second lander and तीसरा होगा रोवर, थर्ड रोवर। तो ऑर्बिटर यानी जो चारों ओर घूमता है, है ना, ये कहीं लैंड नहीं करेगा, ये अभी मैं बताऊंगा आगे। ये देखो ये पूरा ऑर्बिटर है, यहाँ पे फोटो नहीं है लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। <clears throat> देखिए यहाँ पे देखिए, यहाँ से ये आपको पूरा व्हीकल दिख रहा है, चंद्रयान मिशन है ये हमारा, यहाँ से हम छोड़ रहे हैं, तो ये ऊपर वाला जो है ना, ऊपर वाला हिस्सा ये है, इसकी इसकी इमेज आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ऊपर वाला जो इसकी इमेज है ये वाली, ये वाली, ये जो होता है, ये क्या होता है कि जैसे जैसे आगे ये जो हमारा यहाँ से हम चंद्रयान मिशन हम छोड़ते हैं यहाँ से इंडिया से, तो जैसे जैसे ऊपर जाएगा तो ये इसमें क्या होता है, इसमें प्रोपेलेंट भरा होता है यानी ईंधन भरा होता है। जैसे इसमें ईंधन खत्म हो जाएगा तो बेवजह में बे बेवजह इसको साथ में लेकर के ये ढोएगा नहीं साथ में, क्योंकि फिर और ज्यादा कंजम्पशन होगा फ्यूल का। तो जैसे जैसे ऊपर जाएगा इसका ईंधन खत्म होते ही इसको देखो यहाँ से डिसकंटिन्यू, यहाँ से इसको सेपरेट कर देगा ऑटोमेटिक, वहां से इसरो वाले बटन दबाएंगे सेपरेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या होगा, यहाँ से सेपरेट ये गिर जाएगा, इसको बोलते हैं डेब्रिज, है ना। फिर ये वाला हिस्सा आगे जाएगा और जैसे ये वाला इसका भी फ्यूल खत्म हो जाएगा, आगे जाकर इसको भी अलग कर देंगे, तो ये भी कल अलग हो गया, यहाँ पे अलग हो गया। फिर आगे ये जो है ये इसको बोलते हैं ऑर्बिटर, ठीक है। ऑर्बिटर क्या होगा, चांद जो होगा, चंद्र चंद्रमा जो है इसके चारों ओर घूमेगा से, ठीक है, खाली घूमेगा, लैंड नहीं करेगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे आशा करता हूँ देखो ये ऑर्बिटर आपको समझ में आया होगा। ऑर्बिटर जो है इसके अंदर जो है इसको हम ऑर्बिटर बोल सकते हैं, इसको ऑर्बिटर बोल सकते हैं। ऑर्बिटर देखो ये वाली स्ट्रक्चर यहाँ पर ये है, ऑर्बिटर में अपने आप में ही लैंडर भी है, रोवर भी इसके साथ में ही है, ठीक है। तो एक तो ऑर्बिटर है, मोटा मोटी ऑर्बिटर। अब उसके अलावा एक होता है लैंडर। अब लैंडर का नाम जो है अभी थोड़ा आपको इंपॉर्टेंट है, लैंडर यानी देखो ये जहां पर चंद्रमा पे ये जो लैंड करेगा, जहां पर अपने पैर रखेगा, सबसे पहले जो सबसे पहले हमारा यहाँ से जो इसरो ने भेजा, उस जो वहां पर पैर रखेगा, जो लैंड करेगा, उसको बोला गया लैंडर। और जो हमारे विक्रम साराभाई जी जो है, है ना, जो हमारे इसरो के फर्स्ट जो है चेयरमैन है, उनके, उनकी मन से इच्छा थी कि हमें एक, हम एक दिन हम भारत जो है चंद्रमा पर कदम रखेगा। और फाइनली ये जब कदम रखने की जो, जो समय आया तो ये कदम जो है इसको जो रखने वाला जो ये लैंडर जो है इसका नाम ही रख दिया विक्रम। ठीक है, आप समझ रहे हो विक्रम क्यों है, क्योंकि उनका सपना था वहां पे कदम रखने का, विक्रम साराभाई जी का, और ये कदम पहला यहाँ पे हम रख रहे हैं, तो इसीलिए इसका नाम रखा गया विक्रम। विक्रम। और विक्रम जब वहां पे लैंड कर जाएगा ठीक से सक्सेसफुली, और उसके बाद में, उसके बाद में क्या होगा कि ये जो है, ये यहाँ पे आपको कुछ दिख रहा होगा, ये एक प्लेट होती है, यहाँ से ढक्कन एक खुलेगा, एक डोर ओपन होगा और ये ऐसा कुछ सीढ़ी टाइप बन जाएगा, इसमें से ये कुछ तो भी निकलेगा, इसको बोलते हैं रोवर। ठीक है, रोवर का काम क्या होगा, चंद्रमा पर घूम घूम कर ये अपने एक, एक प्रकार की छोटी सी हम कहते हैं मिनी एक, अ, रिमोट कंट्रोल वाली या फिर हम कहें मिनी जो है, एक हम कहते हैं खिलौना टाइप, ये, ये ट्रक टाइप होती है। ठीक है, तो ये रोवर है। अब रोवर क्योंकि वहां पर चंद्रमा पर घूम घूम के पूरा ज्ञान वहां से बटोरेगा, तो ज्ञान बटोरेगा, इसलिए इसका नाम रखा प्रज्ञान, है ना, प्रज्ञान, प्र आगे जोड़ दिया गया। ठीक है, जैसे हम बोलते हैं ना किसी को कि जैसे कोई भी व्यक्ति है उसके आगे श्री जोड़ देते हैं सम्मान देने के लिए, है ना, श्री जोड़ देते हैं। जैसे कोई भी है, जैसे मान के चलिए मेरा नाम महावीर है तो बोलते हैं श्री महावीर जी, ऐसा कुछ जो, जोड़ते हैं वो जो विद्वान लोग हैं, है ना, तो ये श्री जो जोड़ते हैं वो सम्मान देने के। उसी प्रकार प्रज्ञान जो है, ज्ञान बटोरेगा तो उसको नाम दिया प्रज्ञान। ठीक है, प्रज्ञान, क्योंकि ज्ञान बटोरेगा वहां से पूरा, तो ये प्रज्ञान। ठीक है, तो तीन चीजें आपको ध्यान रखनी, कंपोनेंट तीन लेके गए हैं, एक तो ऑर्बिटर, सेकंड लैंडर, तीसरा रोवर, इनके नाम ध्यान रखने हैं। ठीक है, अब ये पूरा ऑर्बिटर है, इसका काम क्या देखो, ये आप समझ गए यहां पर देखो ये भी क्या है, ये ऑर्बिटर है यहाँ पे। अभी इसको नेक्स्ट जो है यहां पर देखिए, ये है ऑर्बिटर, धरती यहां पृथ्वी है, पृथ्वी से इसको छोड़ दिया गया, यहां से इसको छोड़ दिया गया और ये चंद्रमा की धरती पे आ रहा है। ठीक है, यहां पे ये क्या करेगा, यहां पे लैंड नहीं करेगा, ये सिर्फ चंद्रमा के चारों ओर घूमेगा और जब भी इसको लगेगा कि अभी फेवरेबल कंडीशन है, या फिर इसरो वाले वहां से देखेंगे कि अभी यहाँ पे स्थिति अच्छी, यहाँ पर ये वाला इलाका जो है ये सही लग रहा है, उतरने के लिए सेफ लग रहा है, तो फिर यहाँ से इसको डिसकंटिन्यू, आधा टूट जाएगा, यहाँ से इसको डिसकंटिन्यू कर देंगे, ये वाला जो है ये लैंडर, लैंडर इसके ऊपर उतरेगा चांद के ऊपर, है ना, लैंडर जो होगा ये लैंड करेगा चांद के ऊपर। ठीक है, ठीक है, ये नहीं, ये पहले चक्कर लगाएगा। अब देखो ये यहां से हम छोड़ते हैं पृथ्वी से, जब इसको जो हमारा जो सैटेलाइट हम छोड़ा, जो चंद्रयान टू हमने मिशन जो यहां से लॉन्च किया, छोड़ा है यहां से, ये डायरेक्ट चंद्रमा पर जाएगा क्या? डायरेक्ट कभी नहीं जाएगा। ठीक है, ये पहले क्या हुआ देखो, ये हमारी जो पृथ्वी है, पृथ्वी घूमती कैसी है, वेस्ट टू ईस्ट घूमती है, तो इसका एक, इसका जो घूमने का जो घुमाव के वजह से जो, जो, जो फोर्स क्रिएट होता है, उस फोर्स का फायदा उठाते हैं कौन, ये इसरो वाले। ये बोलेंगे जिस डायरेक्शन में घूम रही है उसी डायरेक्शन में हमको छोड़ना, वैसे जाना है।
ये कभी भी ऐसे घूमती है पृथ्वी, कभी ऐसा कभी भी रॉकेट लॉन्च नहीं होगा। तो भारत की अगर बात करें, यहाँ पे मैप नहीं, आगे मैप होगा मैं बताऊँगा। ये छोड़ा गया कैसे गया, ये कौन से डायरेक्शन छोड़ा गया, ये छोड़ा गया ये साइड में। जैसे अगर कोई आप रस्सी लेके कुछ घुमाते हो, पत्थर को घुमाइए, आप अगर उसको छोड़ दोगे तो वो कहाँ घूमेगा, जिस डायरेक्शन में घूम रहा है उसी डायरेक्शन जाके कैसे आगे गिरेगा। वैसे ही ये जो पृथ्वी घूम रही है उसी डायरेक्शन में इसको छोड़ा गया ऐसे। तो पहले क्या करेगी, पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाएगा एक, फिर दूसरा वाला थोड़ा बड़ा, यहाँ से नजदीक से घूमेगा, फिर तीसरा ये चक्कर ऐसा, और फिर फोर्थ चक्कर में क्या करेगा, आगे जाएगा और ये चंद्रमा के इसमें ऑर्बिट में पहुँच जाएगा, ठीक है। तो ये ऐसे छोड़ते हैं, डायरेक्ट ऐसे नहीं यहाँ से लॉन्च किया और यहाँ पे चला गया, ऐसा कहीं कुछ नहीं होता। ऐसा अगर लॉन्च हो गया तो फिर यहाँ पे इसको इतनी स्पीड को कंट्रोल कैसे करेंगे, और वहाँ पे जाकर कि चंद्रमा को वो टक्कर खा जाएगा, है ना। तो वो चीज ना हो इसके लिए, ठीक है। ये ऐसे घूमते घूमते जाता है वहाँ पे, हर बार अपनी ऑर्बिट को बढ़ा देगा, है ना, ये मिशन। अब ये आंकड़े आपको याद रखने नहीं है, ठीक है, ये आंकड़े आपके काम के नहीं है, ठीक है। ये ऐसे ही इसको इमेज में आ गए। नेक्स्ट, चंद्रयान टू जो है इसके लिए व्हीकल कौन सा यूज किया गया, मिशन मंगल पे भी बना लेंगे, मिशन मंगल जो उस पर बना लेंगे, आप निश्चिंत रहिए। मून पे, ठीक है, थोड़ा ये है स्पेस, स्पेस काफी सारे आ गए हैं इसमें, देखो यहाँ पे कमेंट्स, कैमरा, ओके ठीक है, ठीक है, ठीक है, जीएसएलवी, ओके अभी आंसर आ रहे हैं, जीएसएलवी मैक थ्री कह रहे हैं, ठीक है, जीएसएलवी, ठीक है, अभी देखेंगे। अच्छा इसमें यहाँ पे चलो ठीक है, आपने अभी बता दिया, जीएसएलवी की बात आ गई तो हम सारा भी ले लेंगे, सब बाकी सारा ले लेंगे उसमें। पीएसएलवी कह रहे हैं कोई, पीएसएलवी कह रहे हैं कोई, जीएसएलवी कह रहे हैं, जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है, ठीक, ये सही कह रहे हैं, the SPAD king जो है ये सही कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। तो इनका फुल फॉर्म इन्होंने लिखा है, जीएसएलवी जो है वो सही है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये जीएसएलवी की इमेज ये है, ठीक है, ये थ्री स्टेज होता है इसमें, है ना। पहले होगा हार्ड जो है प्रोपोलेंट, यानी ईंधन जो है इसमें तीन प्रकार के यूज होते हैं। पहला होगा हार्ड, इसमें हार्ड भरा होगा। ये हार्ड किस लिए होगा, क्योंकि ये काफी सारा वजन को एकदम उठाना है ना, इसको चार कुछ चार टन तक ये उठा सकता है, तो इतना वजन उठाना तो काफी पावर लगता है, इसलिए हार्ड प्रोपोलेंट यूज हुआ है। हार्ड प्रोपोलेंट में देखो एल्यूमिनियम में कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, आयरन ऑक्साइड होता है, वो अलग अलग उनका जो कुछ केमिकल होता है वो यूज करते हैं इसमें। ये यहाँ से बहुत सारा धुआँ निकलेगा, आप देखोगे जब हार्ड ये इसको एकदम से उठाएगा तो। उसके बाद में आगे लिक्विड आ जाएगा, ये लिक्विड आ जाएगा। उसके बाद में ये जो बचेगा इसमें फिर ये होगा, ये क्रायोजेनिक इंजन यूज होता है इसमें। क्रायोजेनिक इंजन क्या होगा, उसमें किसी प्रकार कोई प्रोपोलेंट नहीं होगा, इसमें सिर्फ गैसेस होगी, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, वो आपस में मिलेगी और वहां पे ये अपना एनर्जी क्रिएट करेगी। तो आपको ध्यान क्या रखना है, देखो यहाँ पे हमारा जो लॉन्च व्हीकल्स जो है इनका डेवलपमेंट किस प्रकार से हुआ, तो सबसे पहले आपको व्हीकल का आंसर लिखना है। यहाँ पे देखिए व्हीकल का आंसर क्या है, जीएसएलवी मैक थ्री एम वन लिख, लिख सकते हैं, ठीक है, अगर लिखना लिख सकते हैं एम वन, अदरवाइज मैक थ्री तक ही आप सीमित रहे। जीएसएलवी मैक थ्री, इसका फुल फॉर्म है geo synchronous satellite launch vehicle. Full form अगर ठीक है याद कर लीजिए, अगर आपको याद करना याद कर लीजिए, अच्छा काम आ जाएगा कहीं। और यहाँ पे देखिए हमारा जो डेवलपमेंट हुआ है, हमारा जो व्हीकल्स हमने बनाए हैं, सबसे पहला व्हीकल हमारा जो था वो था एसएलवी, ये जो है एसएलवी है, SLV satellite launch launch vehicle, पहले सबसे पहला है ये, सिंगल था ये एसएलवी। उसके बाद में हमने थोड़ा इसमें ऐड कर दिया उसमें एएसएलवी, ऑगमेंटेड रॉकेट, ये अपने सैटेलाइट लॉन्च लॉन्च व्हीकल। उसके बाद में आएगा PSLV, polar satellite launch vehicle. Polar के साइड में अगर हमें कुछ सैटेलाइट लॉन्च करने हैं तो उसके लिए यूज करते थे, लेकिन फिर भी हम जो है चाँद पे जाने के सक्षम नहीं हुए थे। फिर हमने थोड़ा भारी जो है एक मशीन वाला हमने ये यहाँ पे इसरो ने जो है डेवलप किया, उसका नाम रखा गया जीएसएलवी। जीएसएलवी। अब जीएसएलवी भारी भरकम जो है जो चीजों को उठा करके अंतरिक्ष में ले जाने में सक्षम है, लेकिन इसमें फ्यूल को रिलेटेड काफी परेशानी यहाँ पे हो रही थी। तो फिर ये जीएसएलवी मैक थ्री बनाया गया। जीएसएलवी मैक, ये जो यहाँ पे देखो मार्क जो है मैक थ्री, मैक थ्री या मैक ओके थ्री वाले है यहाँ पर भी, Mark three, Mark one, Mark two, Mark three, Mark three पहले छोड़ दिया गया। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना मैक थ्री, इसमें मैक थ्री में इतना ही अंतर है कि इसमें क्रायोजेनिक इंजन लगा है। क्रायोजेनिक इंजन का मतलब क्या होता है कि ये हवा से ऑक्सीजन ग्रहण कर लेगा, अगर ऑक्सीजन कम भी पड़ती है तो हवा से ऑक्सीजन ग्रहण करेगा और हाइड्रोजन से रिएक्शन करवा के वहां पे, मतलब इसको अलग से कुछ ज्यादा मात्रा में ईंधन डालने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अभी इस पे और वर्क चल रहा है, आने वाले दिनों में ऐसा हो जाएगा कि इसमें कुछ फ्यूल की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, सिर्फ यहां से एक बार से उठ गया ये ऊपर, ये सैटेलाइट जो है ये अपना ये, ये, ये अपना जो भी ये जो हमारे यान है, ठीक है, ये व्हीकल एक बार ऊपर उठ गया तो फिर आगे उसकी ईंधन की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, हवा से ऑक्सीजन लेगा और वहीं से अपना काम चला के आगे बढ़ जाएगा। ऐसा भी हो रहा है, उस पर चल रहा है, काम चल रहा है। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये हमारा जो अगर पूछते हैं कि इनकी सीरीज आपको ऊपर से नीचे लगानी कैसे डेवलपमेंट हुआ, तो सबसे पहले आएगा एस एल, एस एल वी, एकदम नॉर्मल सा था, फिर ए एस एल वी, फिर पी एस एल वी, फिर जी एस एल वी। अब जी एस एल वी और हम इसमें ऐड कर रहे हैं, ठीक है, ये लंबी दूरी के लिए है ये वाले, ठीक है। तो हमने जी एस एल वी यानी इससे हमने लॉन्च किया हमारा चंद्रयान टू मिशन। नेक्स्ट, अच्छा, हमारे इंडिया से पहले और कितनी कंट्रीज है जिन्होंने चंद्रमा पे हम सक्सेसफुली अपनी लैंडिंग करवा ली है? कोई भी कंट्री के नाम? टू कंट्रीज है, ठीक है, यूएसए, चाइना, रशिया, ओके, ठीक है, यूएसए कह रहे हैं, ठीक है, okay, USA, China, Russia, okay, ठीक है, चाइना, ठीक है, ओके। अभी तक इंडिया से पहले आपका जैसे जहां पे जहां पे जहां मैं देख पा रहा हूं आंसर आ रहा है, तीन ही कंट्री के नाम आ रहे हैं, यूएसए, चाइना और रशिया, ठीक है, और यूएसए, रशिया, ठीक है, मतलब तीन कंट्री के नाम आ रहे हैं घुमा फिरा के। इंडिया फोर्थ कंट्री, आपका मानना कि इंडिया फोर्थ कंट्री था, है ना, फोर्थ कंट्री था लेकिन हुआ नहीं, फोर्थ कंट्री हो सकता था, हुआ नहीं क्योंकि वहां पे सक्सेसफुली लैंडिंग नहीं हुई, वहां पे हमारी हार्ड लैंडिंग हुई। हार्ड लैंडिंग से हुआ कि जो लैंडर जो है वो डैमेज कर गया और उसकी वजह से वो जो है रोवर अंदर से निकल नहीं पाया, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको देखिए, आप जो यहाँ पे देख लीजिए एक बार, जो लिस्ट ऑफ कंट्रीज जो कि मून पर उनको इंडिया से पहले जो जा चुके हैं, सबसे पहले भेजने वाला अगर कोई कंट्री होगा तो वो होगा रशिया। रूस जो है उन्होंने भेजा है। अब रूस का जो, जो उनको उन्होंने जो मिशन भेजा है लूना वन करके भेजा, वो अनसक्सेसफुल रहा, लेकिन लूना टू जो है वो सफल रहा। तो ये लूना टू यहाँ पे ध्यान रखना, ये नाम याद रखने, रशिया का कौन सा है? लूना टू। लूना टू कब भेजा गया? 1959 में। अब जब रशिया ने चाँद पे अपना मिशन भेज दिया तो उस टाइम पे रशिया और अमेरिका दोनों के दोनों तने हुए थे, दोनों आपस में उनके जो है बनती नहीं थी। तो अमेरिका काफी टेंशन में आ गया कि हमारा कहीं स्पेस का मार्केट पूरा जो है, नासा का मार्केट जो है, कहीं रशिया ना खा उसको खींच ले, रशिया ना खा जाए उसको कहीं, है ना। तो ये क्या करेंगे अभी अ-, अमेरिका वाले भी उसमें जोर से अपना जोर लगाएँगे उसमें, और ये भी अपना मिशन लॉन्च करेंगे। और इनका जो मिशन लॉन्च होगा यूएसए का सेकंड नंबर पे होगा, जो कि अपोलो 11 नाम से होगा। और ये 1969 में, यानी 10 साल के बाद में। अब नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो है, ये जो व्यक्ति है ये किसका है? ये अमेरिका का व्यक्ति था जो कि चाँद पे इन्होंने अपने व्यक्ति को भेजा है वहाँ पे, नील आर्मस्ट्रॉन्ग, ठीक है ना। तो चाँद पे जाने वाला पहला व्यक्ति, पहला पर्सन कौन होगा? उसका नाम जो होगा नील आर्मस्ट्रॉन्ग होगा। उसकी फोटो मैं यहाँ पे आपको नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि मैं उसमें मैंने एडिट नहीं किया है, तो ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। और थर्ड नंबर पे जो है, थर्ड नंबर पे है चाइना है, जो कि इन्होंने, इन्होंने भेजा चेंग ई फोर करके है। 2019 में इन्होंने लॉन्च किया था, हमारे इंडिया से कुछ थोड़े महीनों पहले। इनका सफल रहा है, ठीक है। सीक्वेंस ध्यान रखनी, सबसे पहले रशिया, फिर यूएसए, थर्ड ये अपना ये चाइना, और फोर्थ नंबर पे इंडिया हो सकता था, लेकिन वहाँ पे हमारी जो लैंडिंग जो है सफल नहीं रही, इसलिए हम उसका नाम नहीं ले। लेकिन फिल अभी जो है, अभी फिलहाल ध्यान रखना, इसरो है वापस से जोर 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 दम खम से लगा है चंद्रयान थ्री लॉन्च करने के लिए, ठीक है। और चंद्रयान थ्री माना जा रहा है कि, अ, सेकंड हाफ ऑफ, अ, 2021 में वो वहाँ पे लॉन्च करने की पूरी पूरी संभावना है। देखते हैं अभी क्या होता है। हमारा फेल क्यों हुआ? फेल देखो, फेल क्यों हुआ? क्योंकि वहाँ पे जो लैंडिंग होनी थी, जब लैंडिंग का समय आया था उस समय पे कनेक्शन टूट गया हमारा जो है, अ, इसरो से उसका जो है, जो हमारा लैंडर का, ठीक है। लैंडर जब अलग हुआ रोवर से तो उसका कनेक्शन टूट गया, और कनेक्शन टूटने से और दूसरी भी कुछ बातें थी कि हम वहाँ पे पता नहीं लगा पाए कि वहाँ पे कितना नीचे है क्या है, है ना, उससे वो कनेक्शन टूटने से तो मालूम नहीं चला कि कितना नीचे है, तो लैंडिंग कैसे करानी, वो अपने आप ही उसने लैंडिंग की वहाँ पे। और कहते हैं कि उसने लैंडिंग क्योंकि कनेक्शन टूट गया इसलिए वहाँ पे बहुत हार्ड लैंडिंग हुई। हार्ड लैंडिंग यानी एकदम से आकर के धड़ाम से गिरता नीचे, एकदम सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हुई। अगर सॉफ्ट लैंडिंग होती तो सारे उपकरण ठीक से काम करते और फिर उसमें से निकलता हमारा जो है अपना रोवर, और वो ठीक से पूरा पूरा यहाँ पे ज्ञान बटोरता, यानी प्रज्ञान जो है ये कनेक्शन फेल हो गया, ठीक है, पर कनेक्शन फेल हो गया, सही कह रहे हैं, ओके। <clears throat> अभी नेक्स्ट, अभी हमारा पाँच मिनट और लगेगा, बस हो गया। देखो चंद्रयान के बारे में हमने देखा कि फर्स्ट जो है Indian lunar lander rover mission है। लैंडर रोवर इसके पहले नहीं गया, पहले गया चंद्रयान वन गया लेकिन उसमें लैंडर रोवर नहीं था। और ऐसे अगर बात करें तो सेकंड जो है हमारा इंडिया का सेकंड मिशन है ये लूनार, ये अपने ये लूनार के लिए, ये अपनी लूनार यानी इसकी चंद्रमा की बात हो रही है।
इसमें हमने देखो लॉन्च कैसे, कब हुआ, किसने किया, कहां से किया, हमने देख लिया। कंपोनेंट्स क्या क्या यूज हुए हमने देख लिए, ठीक है। लॉन्च पैड के बारे में हमने यहीं पे पढ़ लिया था पहले। लॉन्च पैड तीन है हमारे इंडिया में, है ना, यहाँ पे केरला में है, तमिलनाडु में लॉन्च पैड नहीं है, ध्यान रखना, तमिलनाडु में नहीं है, फिर आंध्र प्रदेश में और यहाँ पे अपना <clears throat> Odisha में है। व्हीकल्स के बारे में हमने पढ़ लिया कि V S L V, A S L V, P S L V, G S L V, G S L V, Mark three, ये भी हमने पढ़ लिया। डेस्टिनेशन देखो, डेस्टिनेशन क्या होगा, डेस्टिनेशन होगा मून होगा, है ना। वो तो नॉर्मली आपको पता रखना कि चंद्रमा पे भेजा गया तो डेस्टिनेशन मून ही है, ठीक है। उसके अलावा फैक्ट्स कुछ देख लेते हैं। देखिए इसरो, जैसे मैंने बताया, इसरो जो है primary agency in India, India किसके आधार पर, स्पेस बेस्ड एप्लीकेशन और स्पेस एक्सप्लोरेशन के लिए, यानी अंतरिक्ष के अंतरिक्ष पर आधारित जितने भी एक्सपेरिमेंट करने हैं या कुछ, कुछ भी एप्लीकेशन करने हैं, एक्सप्लोरेशन करने हैं, उसके लिए इसरो जो है हमारे इंडिया में सबसे बड़ी एजेंसी है। अभी इसरो के बारे में बता दूं, इसरो किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है या फिर आती है या नहीं आती, ये आपको मेंशन करना है। Poles of moon, okay okay, destination, ठीक है ठीक है। देखो डेस्टिनेशन में एक और चीज आप समझ लीजिए, इन्होंने कहा पोल्स, यहाँ पे साउथ पोल पे लॉन्च किया, किया, किया गया था। हमारा जो चंद्रयान टू मिशन है, साउथ पोल, चंद्रमा के साउथ पोल पे उसको लॉन्च करने की बात हुई थी, और साउथ पोल पे अंधेरा रहता है, वो यहां से दिखता भी नहीं है, हमेशा वहां पे अंधेरा रहता है, ठीक है। तो साउथ पोल आप लिख सकते हैं। डार्केस्ट साइड ऑफ मून, बिल्कुल सही है आप जो कह रहे हैं, south pole is the darkest side of moon, क्योंकि जितना पृथ्वी जो है अपनी धुरी पे घूमती है, चंद्रमा भी उतना ही समय लेता है। चंद्रमा जो है अपने धुरी पे जो घूमता है, सेम उतना ही समय लगता है पृथ्वी के चारों ओर घूमने में, इसलिए हमें चंद्रमा से, पृथ्वी से चंद्रमा का केवल और केवल लगभग साठ परसेंट हिस्सा ही दिखता है, सिक्सटी वन परसेंट जो है उतना हिस्सा ही दिखता है। अपना पहला सक्सेसफुल हुआ, पहला सक्सेसफुल था, लैंड नहीं किया था लेकिन पहला हमारा सक्सेसफुल हुआ था, ठीक है ना। वहां पे अगर लैंड करता तो देखो रशिया, यूएसए, चाइना के बाद में हमारा भी नाम आता, लेकिन लैंड नहीं किया है, हमारा सक्सेसफुल रहा। हमने जो भी हमारी जानकारी इकट्ठे करने के लिए वहां पे भेजा गया था वो सक्सेसफुल रहा, लेकिन उसका भी कनेक्शन कहीं ना कहीं उसका भी कनेक्शन टूट गया था लगभग चार पांच महीने के बाद में, ठीक है। इसरो आप समझ गए। सेकंड पॉइंट पढ़िए, a successful soft landing would have made, अगर सक्सेसफुल, सक्सेसफुल यानी सफलतम सॉफ्ट लैंडिंग अगर होती इंडिया की वहां पर उसकी, तो ये would have made India the fourth country, fourth country after Soviet Union, United States and China, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। थर्ड में इसरो जो है मे, मे री अटेम्प्ट, अभी इसरो वापस से कोशिश कर रहा है बनाने के लिए। सेकंड जो है उनका सेकंड क्वार्टर ऑफ 2020 में चंद्रयान थ्री को लॉन्च करने की सोच रहा है। तो जब चंद्रयान थ्री जब लॉन्च होगा तो उसके बारे में आपको जानकारी थोड़ी इकट्ठी करनी है और इसको अपडेट करना है। अदरवाइज जब तक चंद्रयान थ्री लॉन्च नहीं होगा तब तक ये जो मैंने इंफॉर्मेशन दी है ये मोर देन एनफ होगी आपके लिए, ठीक है। एग्जाम में इसके बाहर क्वेश्चन बनेगा नहीं, आपको ध्यान रखना है।
हाँ, अगर, अगर इंडिया जो है अगर चंद्रयान थ्री सक्सेसफुली लॉन्च करता है, अभी पता नहीं कहाँ पे इसको लॉन्च, वहाँ पे डेस्टिनेशन, डेस्टिनेशन उसका कहाँ पर होगा, लेकिन अगर साउथ पोल होगा तो साउथ पोल पर अभी तक किसी भी वर्ल्ड, वर्ल्ड में किसी भी देश का वहाँ पे, वहाँ पे उनका यान गया नहीं है, वहाँ पे व्हीकल गया नहीं है। तो अगर इंडिया अगर वहाँ पे साउथ लॉन्च, साउथ पोल पर अगर लॉन्च करता है तो वो फर्स्ट कंट्री होगा इन द वर्ल्ड में, ठीक है। But what the purpose of Chandrayaan, देखो ये सिर्फ पर्पस जो होते हैं, पर्पस एक्सप्लोरेटरी पर्पस होते हैं। आपको मैं बताऊं, कहने के लिए देखो कुछ खोज करने के लिए जा रहे हैं, लेकिन इनडायरेक्ट वे में हम विश्व को बता भी रहे हैं कि हम इतने कैपेबल बन गए हैं कि चाँद पर सक्सेसफुली लैंडिंग करा सकते हैं। तो उससे होगा क्या कि देखो नासा जो है, नासा अगर किसी छोटे देश का भी कोई रॉकेट या कोई उनके कोई सैटेलाइट लॉन्च करने हैं अंतरिक्ष में, तो नासा जैसे मान के चलिए अभी लेता है लगभग मान के चलिए फाइव थाउजेंड या दस हजार करोड़ लेता है, दस हजार करोड़ लेगा। अगर किसी कंट्री को अपना कोई सैटेलाइट लॉन्च करवाना है अंतरिक्ष में, तो क्योंकि नासा भी काफी ऊपर है तो नासा बोलेगा दस हजार करोड़ लूंगा। और इसरो पे पहले काफी सारे बैन थे अमेरिका के, काफी प्रतिबंध लगाए गए थे, फिर भी इसरो जो है अपने दम पर, अपने दम पर आगे बढ़ा और इस, इस हद तक पहुँच गया है कि अभी अमेरिका को वापस फोन करके दोस्ती करनी पड़ी इसरो से, है ना। बोला ठीक है हम मिलके काम करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि अभी इस जो इंडिया, इंडिया जो है, इंडिया जो, जो यहाँ के सैटेलाइट लॉन्च कर रहा है, दूसरे कंट्री वाले के लॉन्च कर रहा है, वो बहुत ही कम कॉस्ट में कर रहा है। इंडिया बोल रहा है आप टेन थाउजेंड नहीं, आपको हमें सिर्फ थाउजेंड दीजिए, थाउजेंड करोड़ दीजिए, इसरो वाले बोल रहे हैं, और हम आपका जो सैटेलाइट लॉन्च कर देंगे वहां पे। तो अब इससे हो क्या रहा है, वर्ल्ड जो है, वर्ल्ड का जो मार्केट जो है वो खींच रहा है इंडिया की साइड में। तो अमेरिका को पता है उसको नुकसान हो जाएगा, उसका क्या स्पेस और वेपन्स जो होते हैं ना, ये जो ये एरोप्लेन्स वगैरह, ये जो हथियार जो उसी में, उसी से जो है यूएस से पैसे कमा रहा है, और उसी का अगर स्पेस अगर उनका बर्बाद हो जाएगा, स्पेस वाला पूरा उनका जो कारोबार जो है, तो फिर उनको काफी करोड़ों का अरबों का नुकसान होगा। इसलिए उन्होंने दोस्ती का हाथ बढ़ाया, ठीक है। तो अभी ये इसलिए, इसलिए जो हम जो मिशन लॉन्च करते हैं उसके कारण कहीं ना कहीं बहुत सारे कारण होते हैं, मल्टीपल कारण होते हैं। अभी इसमें इंडिया की छवि अच्छी होगी तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी आएगा, एफडीआई आएगा, एफपीआई आएगा, ठीक है, काफी सारी चीजें होती है इसमें, ठीक है। इंडिया की इमेज जो वर्ल्ड में सुधरेगी, है ना। बाकी जो पड़ोसी देश है वो हम पर हमला करने से पहले चार बार सोचेंगे कि देखो इनकी टेक्नोलॉजी बहुत हाई है, ये चाँद तक पहुँच गए हैं और सक्सेसफुली लॉन्च कर रहे हैं सब कुछ, तो ये हमें कहीं भी, भी मात दे सकते हैं, ठीक है। काफी सारा होता है इसमें, ठीक है, ओके। एक्सप्लोरेशन, वहाँ की जो चट्टाने जो होती है ना, वहाँ की जो रॉक्स होती है, उनका फॉर्मेशन कैसा है, क्या है, हल्का सा कुछ टुकड़ा वगैरह उसके बारे में वो एक्सप्लोरेशन करते हैं। नॉर्मली देखो ये मैंने बताया कि इनडायरेक्ट वे में काफी सारा इसका फर्क पड़ता है इसका हमारे इंडिया की इमेज पे। किस देश के सबसे ज्यादा, ठीक है, शक्तिशाली रॉकेट है, किस देश के सबसे ज्यादा, देखो यहाँ पे शक्तिशाली रॉकेट की बात हो रही है, रॉकेट के बारे में हम आएँगे जब करेंगे। फिलहाल, फिलहाल वर्ल्ड में ऐसा माना जा रहा है कि या तो, या तो अमेरिका के पास में या फिर यू-, या फिर, या तो अमेरिका या फिर रशिया के पास में अच्छे रॉकेट्स हैं, लेकिन अभी ये डायलेमा बना हुआ है, अभी कोई इसको खुल, फुल कर, खुल करके ये बता नहीं रहा है। ये जब वॉर होती तब बताते हैं कि देखो हमारा रॉकेट ऐसा, आपका रॉकेट पहले बताएँगे तो फिर दूसरा वाला और अच्छा बना लेगा, ऐसा, ठीक है। तो जी चलिए अभी हम जो यहाँ पे आ रहे हैं, यहाँ पे देखिए ये हमारे कुछ जो है हमारे स्टूडेंट्स के कुछ कमेंट्स हैं यहाँ पे, जो बोलते हैं कि सर जो आप जो पढ़ा रहे हैं उसी में से क्वेश्चन आ रहे हैं, चाहे एसएससी हो एग्जाम दे रहे हो, चाहे सीजीएल दे रहे हो, चाहे कोई अलग कोई भी एग्जाम दे रहे हो आप गवर्नमेंट की, क्वेश्चन यहीं से आ रहे हैं। हम जो पढ़ा रहे हैं हमारे आई प्रथम ऐप पे, हम जो भी कवर कर रहे हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, है ना, ये अपना कल्चर है और ये इन्वायरमेंट है, करंट अफेयर्स के टॉपिक्स जो हैं, और भी अलग अलग बहुत सारे हम उसमें सम्मिलित कर रहे हैं। क्वेश्चन उसके बाहर नहीं जा रहा, यानी काफी लिमिटेड स्टडी कर रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन उसमें से आना इन काफी बहुत बड़ी बात होती है। मटेरियल तो बहुत सारा मिल जाएगा, क्वांटिटी बहुत सारी, लेकिन क्वालिटी और उसमें से क्वेश्चन आना ये काफी मायने रखता है, ठीक है। तो ये हमारे कुछ स्टूडेंट्स के कमेंट्स हैं। और यहाँ पे देखिए, ये मैंने, मैं पहले भी दो वीडियोस में बता चुका हूँ कि ये आपको क्यों गवर्नमेंट जॉब ही चूज करनी चाहिए, उसके लिए यहाँ पे कुछ रीजन है, ठीक है। काफी सारे रीजन है जो आपको फाइनली आपको बोले, आपको खुद को लगे कि नहीं हमें गवर्नमेंट जॉब की तरफ ही जाना चाहिए। ये बहुत सारे उसके फायदे होते हैं जो कि प्राइवेट जॉब में आपको नहीं मिलते हैं। नेक्स्ट <clears throat> यहाँ पे देखिए, अगर आपको 100% अगर आपको सक्सेस चाहिए, अगर आप गवर्नमेंट जो जॉब की तैयारी कर रहे हो और उसमें आपको 100% अगर श्योरिटी चाहिए, तो मैं आपसे कहूँगा कि एक बार, एक बार आप हमें जो है, जो आप आई प्रथम से हम, हमसे जुड़ने का आप जुड़िए, आप आपको बिल्कुल निराश नहीं होना पड़ेगा और आपका सिलेक्शन जो है हम लगभग 99% हम श्योर हैं कि आपका सिलेक्शन हम करवा के देंगे, ठीक है। जितना भी हम जी पहुँचने में कितना, अभी वो उस, उतना नहीं पूछते, पहुँचने में कितना समय लगता है ये डिपेंड है कि रॉकेट कितनी स्पीड से जा रहा है, क्या जा रहा है, है ना। नॉर्मली 6 महीने 8 महीने, है ना, कितने, वो डिपेंड करता है मौसम के ऊपर, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे अगर आप जो है अगर कोई जॉब की तैयारी कर रहे हो तो आपको जो है सक्सेस का वादा हम देंगे यहाँ पे, ठीक है। और <clears throat> फिर देखो यहाँ पे आगे गवर्नमेंट एग्जाम्स, अब गवर्नमेंट एग्जाम्स भी बहुत जनों को पता ही नहीं है कि कौन कौन सी गवर्नमेंट एग्जाम्स होती है। तो देखिए यहाँ पे India Post की है, रेलवे की है, SSC, CGL, NDA, CBI, CDS, KVIC जो है खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज की काफी सारी वैकेंसी आ रखी है। देखो ये गवर्नमेंट की जो भी जॉब्स है, हल्की से हल्की जॉब ले लिया। अब India Post की भी अगर जॉब लेते हैं तो उसकी सैलरी कितनी है, 55,000 प्लस है। यानी इतनी आप अगर इंजीनियरिंग करे हो, अगर आपका इंजीनियरिंग है, कोई भी अगर कॉमर्स है, आर्ट्स, कोई भी बैकग्राउंड से आप हो, आप ग्रेजुएट हो, फिर भी आप अगर जॉब करते हो तो 15 से 20 हजार ज्यादा नौकरी आपको नहीं मिलेगी, ठीक है। और उसमें काफी लंबा समय देने के बाद 5-7 हजार रुपए वो बड़ा इंक्रीज करते हैं कंपनी वाले। लेकिन अगर यहाँ पर इस जो जॉब में अगर जाते हो गवर्नमेंट जॉब में, एक तो यहाँ पे कैसा है, कभी भी छुट्टी ले सकते हो, एकदम आराम है, कभी भी है ना, ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आज आना ही है। और सैलरी काफी बढ़िया है, लिमिटेड टाइम ऑफ वर्क होता है, काफी हमारा आपका जो पीस ऑफ माइंड जो है आपको यहाँ पे मिलता है, ठीक है। Cotton Corporation में भी वैकेंसी आ रही है, IB और रॉ जो है इसके बारे में बता चुका हूँ, इसकी, इसके लिए भी यहाँ से वैकेंसी लेते हैं। BIS, BIS जो है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो है, इसके भी अपकमिंग अभी एग्जाम आने वाले, एलआईसी और अदर गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए, ठीक है। स्टेट पीसीएस तक जो है आपको भरोसा दिला, दिलाते हैं हम कि आपको जो है जो हम सिलेबस कर रहे हैं वहीं के आसपास से क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। अभी, अभी देखिए आप NRA CET जो है, अभी जो बैंकिंग की जो तैयारी कर रहे हैं उनको मैं बता दूँ कि NRA CET करके एक नया एक, एक ये रिक्रूटमेंट एजेंसी है, एक नई संस्था आने वाली है जो कि 2021 से लागू हो जाएगा और उसके बाद में जो भी बैंकिंग के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी history, geography, polity, economics, current affairs, environment, culture पढ़ना जरूरी होगा, ठीक है। तो मैं आपसे यही रिकमेंड करूंगा कि आप अभी से जो है इसकी तैयारी शुरू कर दीजिए, ताकि जब, जब ये, जब लॉन्च हो ये अगले दो चार छह महीने बाद में, जब सारे बच्चे ये सिलेबस की तरफ भाग रहे होंगे तब आपकी पूरी प्रिपरेशन हो चुकी होगी और आप पूरी तरीके से तैयार होंगे एग्जाम देने के लिए और सिलेक्शन पाने के लिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे NRA CET के बारे में कुछ यहाँ पे कुछ नोटिफिकेशन आए, आप रीड कर सकते हैं, ठीक है। ये वाले <clears throat> आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। ये जो है इसकी साल में दो बार होगी, ये तीन साल तक वैलिड होगा, अलग-अलग भाषाओं में होगी, <clears throat> ठीक है। फिर से, फिर से आते हैं हम, देखो यहाँ पे आई प्रथम ऐप जो कि यहाँ पे अभी क्लासेस चल रही है, एनटीपीसी क्लासेस है, लेकिन एनटीपीसी से कहीं आगे बढ़कर हम आपको सिलेबस कवर करवा रहे हैं, ठीक है। जो भी सीरियस स्टूडेंट है जिनको जॉब चाहिए, गवर्नमेंट जॉब में जाना है, तो प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा एक बार एटलीस्ट आप जो है एक बार आई प्रथम ऐप जो, जो है इसको डाउनलोड करके उस पर देखिए आपको क्या-क्या फैसिलिटीज अवेलेबल है। बहुत सारे फ्री कोर्सेज भी वहां पर अवेलेबल है, ठीक है। तो आप बिल्कुल यहाँ पे नाइन नाइनटी नाइन रुपीज आपकी फीस रखी गई है इस बार। India Post, <clears throat> ये हमारे स्टूडेंट्स, ठीक है। So that's all for today and thank you, thank you very much. अगर कुछ डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, अगली बार उस, उस पर हम, हम चर्चा करेंगे, ठीक है। सो चलिए आज के लिए इतना ही है। Good night, have a nice sleep.